यखनी पुलाव से लेकर कुचो गोजा तक श्रम वाली व्यंजन मेरी दादी की संस्कृति में विशेषता थी, जहां खाना बनाना महिलाओं के लिए कलात्मक और आत्म अभिव्यक्ति का एक रूप हो सकता है। तो Radio Hindustan के मेरे दोस्तों, मैं आरजे उमा प्रभाकरन आज अनिंदिता घोष द्वारा लिखित यह छोटा सा आर्टिकल आपके साथ साझा करना चाहूंगी। मैंने कभी संतरा खाना नहीं सीखा। यह बात कुछ शर्मनाक जरूर है, लेकिन ऐसा इसलिए है क्योंकि हर सर्दियों में जब मुंबई के बाजारों में संतरे आते थे तो मेरी दादी अपनी kheer komola बनाती थी। मीठा दूध एक चूल्हे पर घंटों तक गाढ़ा किया जाता था, फिर ठंडा करके उसमें ताजे संतरे का गूदा मिला दिया जाता था। इस तरह मैंने बचपन के अधिकांश समय में संतरे का सेवन किया है। bengali लोग मिठाई का सेवन करने के लिए बदनाम हैं। हमारे bengali घर में हर भोजन के बाद एक मिठाई की आवश्यकता होती थी। हाँ, नाश्ते के बाद भी। बारिश kheer की विविधता लेकर आई। मेरी दादी, जिन्हें मैं Didu बुलाती थी, परिवार के लिए दर्जन शरीफा छीलने और बीज निकालने का काम करती थी। अपनी उंगलियों से प्रत्येक मांसल सफेद globule से सख्त काले बीज को निकालती थी। मैं पहले अक्सर पूछता था कि वह एक आसा, आसान फल क्यों नहीं चुनती, और वह हमेशा पहला चम्मच खाने के बाद उससे सवाल पूछने के लिए कहती थी। जब दो साल पहले 96 की उम्र में Didu का निधन हुआ तो मेरा परिवार उन व्यंजनों को फिर से बनाना चाहता था जिन्हें वह 90 के दशक की शुरुआत में इतनी आसानी से बनाती थी। वह एक प्रसिद्ध रसोइया थी, लेकिन हम सब ने उनके व्यंजनों पर चर्चा की है। तो हम जन्मदिन, शादी की सालगिरह, मेहमानों का स्वागत करने या बस आनंद लेने के लिए इन व्यंजनों में से प्रत्येक में लगे श्रम की मात्रा से चकित थे। उनकी रेसिपी में अंडे को अधिक आकर्षक और दिखने में भव्य बनाने के लिए कीमा बनाया हुआ मटन के साथ मैश किए हुए आलू के अतिरिक्त परतें थी। जब आपने चाकू से काटा तो आप ब्रेडिंग को रास्ता देते हुए सुन सकते थे। चारों ओर परतें भी थी। एक विस्तृत डेकवाइस के माध्यम से टुकड़ा करने से कम नहीं हुआ। यह शिल्प के रूप में भोजन था। खाने की यादें हमेशा प्यार और गर्मजोशी के साथ नहीं आती। सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांतों में भोजन की तैयारी श्रम के यौन विभाजन से गहराई से जुड़ी है। कुछ समय पहले तक वैवाहिक लिस्टिंग में जानता है कि कैसे खाना बनाना है, पूरी तरह से स्वीकार्य आवश्यकता थी।
एक ऐसे देश में जहां लाखों महिलाओं के पास अक्सर बड़े परिवारों के लिए खाना बनाने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं होता, चाहे वह शहरों में वायुहीन रसोई में हो या गांवों में देहाती लकड़ी के चूल्हे पर झुका हो। यह श्रम ही है जो रोमांटिक नहीं, लेकिन किसी तरह उन सीमाओं के भीतर खाना पकाने के लिए निश्चित कौशल का साधन संपन्नता, कलात्मक आत्म अभिव्यक्ति और पहचान का बिल्ला बन जाता है। अब अनुमति दीजिए उमा प्रभाकरण को, फिर मिलूंगी इसी तरह नए नए आलेख के साथ। तब तक करते रहें काम और सुनते रहें Radio Hindustan. दोस्तों, जाते जाते इतना अवश्य कहूंगी, पानी बचाएं, पानी बचाना सिखाएं, पेड़ लगाएं, पेड़ लगाना भी सिखाएं। नमस्कार।